साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप अपना कॉपी और पेन लेकर लिखने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग इमला लिखना सीखेंगे। इमला जो कि एक अरबी भाषा का शब्द है, हिंदी में कहते हैं श्रुतलेख, यानी सुनकर लिखना। हम बोलेंगे और आप सुनकर अपनी कॉपी पर लिखेंगे और अपने लिखे हुए से आप अपना लिखा हुआ हमारे लिखे हुए से मिलाते हुए चलेंगे। किसी शब्द को आप ठीक से ना लिख पाएँ तो उस शब्द के नीचे एक लाइन खींच दें और वीडियो देखने के बाद में उस शब्द को अपनी कॉपी पर बार बार लिखें। इतनी बार लिखें कि अब की बार जब आप उस शब्द को लिखें तो बिल्कुल ठीक ठीक लिखें, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप अपना कॉपी और पेन लेकर लिखने के लिए तैयार होंगे। यदि अभी आप अपना कॉपी और पेन लेकर लिखने के लिए तैयार नहीं है तो वीडियो को रोक लीजिए और कॉपी और पेन लेकर लिखने के लिए तैयार हो जाइए। तो आइए हम बोलेंगे और आप लिखेंगे। इससे पहले हम कुछ शब्द यहाँ पर कठिन जैसे हैं, उन शब्दों को आप एक बार देख लीजिए ताकि आपको लिखने में परेशानी ना हो। जैसे एक शब्द है उपलब्धि, और उसके बाद में संबंधित, सांसारिक, ठीक है, नियंत्रण, के बाद में आदर्शवादी, उपलब्धियां, आशीर्वाद। इस तरह के दो चार शब्द थे जो कुछ कठिन जैसे थे, आपने उन्हें देख लिया है और उम्मीद करते हैं आप उनको ठीक से लिख पाएंगे। तो लिखिए, हम बोल रहे हैं, आप लिखिए। आप लिखिए मेहनत और त्याग के बिना, मेहनत और त्याग के बिना, मेहनत और त्याग के बिना, मेहनत और त्याग के बिना ना ही किसी प्रकार की, ना ही किसी प्रकार की, ना ही किसी प्रकार की कोई प्रगति हो सकती है, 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 ना ही कोई उपलब्धि, ना ही कोई उपलब्धि, ना ही कोई उपलब्धि हासिल की जा सकती है, हासिल की जा सकती है, हासिल की जा सकती है, क्योंकि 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 जीवन में हर चीज, जीवन में हर चीज, जीवन में हर चीज को को भी लिख लें साथ में, जीवन में हर चीज को, जीवन में हर चीज को हासिल करने के बदले में, हासिल करने के बदले में, हासिल करने के बदले में, हासिल करने के बदले में हमें उसका मूल्य चुकाना पड़ता है। हमें उसका मूल्य चुकाना पड़ता है। हमें उसका मूल्य चुकाना पड़ता है। विराम लिखने हैं और यहाँ तक आपने लिख लिया होगा, मिला लें। मेहनत और त्याग के बिना ना ही किसी प्रकार की कोई प्रगति हो सकती है, ना ही ना ही कोई उपलब्धि हासिल की जा सकती है, क्योंकि जीवन में हर चीज को हासिल करने के बदले में हमें उसका मूल्य चुकाना पड़ता है। आगे लिखिए, हमारी सांसारिक सफलता, हमारी सांसारिक सफलता, हमारी सांसारिक सफलता, हमारी सांसारिक सफलता इस बात से, इस बात से, इस बात से, इस बात से सीधे तौर पर, सीधे तौर पर, सीधे तौर पर संबंधित होती है, संबंधित होती है, संबंधित होती है, संबंधित होती है कि हमने किस हद तक, कि हमने किस हद तक, कि हमने किस हद तक, कि हमने किस हद तक स्वार्थ और विलासिता, स्वार्थ और विलासिता के, स्वार्थ और विलासिता के, स्वार्थ और विलासिता के विचारों पर नियंत्रण किया है, विचारों पर नियंत्रण किया है, विचारों पर नियंत्रण किया है, विचारों पर नियंत्रण किया है। इतना आपने लिखा होगा, मिला लीजिए इतना लिखा हुआ। हमारी सांसारिक सफलता इस बात से सीधे तौर पर संबंधित होती है कि हमने किस हद तक स्वार्थ और विलासिता के विचारों पर नियंत्रण किया है। आगे लिखिए, और अपने मन को, और अपने मन को, और अपने मन को, और अपने मन को, और अपने मन को अपनी योजनाओं के साथ, अपनी योजनाओं के साथ, अपनी योजनाओं के साथ, अपनी योजनाओं के साथ विकसित तथा, विकसित तथा, विकसित तथा, विकसित तथा अपने संकल्प को सशक्त, अपने संकल्प को सशक्त। सशक्त में पहले दंत सा लिखिए, बाद में तालव्य सा लिखिए, ठीक है। पहले सपेरा वाला सा, फिर षटकोण या सलजम या शरीफा वाला सा, ठीक है। षटकोण वाला नहीं लिखना है। सशक्त करने, संकल्प को सशक्त तथा अपने संकल्प को सशक्त तथा अपने संकल्प को सशक्त करने में लगाया है, करने में लगाया है, करने में लगाया है, करने में लगाया है। हम अपने विचारों को, हम अपने विचारों को, हम अपने विचारों को, हम अपने विचारों को जितना उच्चतम रखेंगे, जितना उच्चतम रखेंगे, हम अपने विचारों को जितना उच्चतम रखेंगे, जितना उच्चतम रखेंगे, यहाँ तक आप मिला लीजिए, आपने इतना लिखा होगा। और अपने मन को अपनी योजनाओं के साथ विकसित तथा अपने संकल्प को सशक्त करने में लगाया है। हम अपने विचारों को जितना उच्चतम रखेंगे, आगे लिखिए, हम उतने ही ज़्यादा सही, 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 हम उतने ही ज़्यादा सही और आदर्शवादी बन पाएंगे, और आदर्शवादी बन पाएंगे, और आदर्शवादी बन पाएंगे, और आदर्शवादी बन पाएंगे। विराम लिखें, आगे लिखें, इसी के साथ, इसी के साथ, इसी के साथ उतनी ही अधिक, उतनी ही अधिक, उतनी ही अधिक, उतनी ही अधिक हमारी सफलता होगी, हमारी सफलता होगी, हमारी सफलता होगी, हमारी सफलता होगी। और लोगों के प्रेम, और लोगों के प्रेम, और लोगों के प्रेम एवं आशीर्वाद से भरी होगी, प्रेम एवं आशीर्वाद से भरी होगी। लोगों के प्रेम एवं आशीर्वाद से भरी होगी, लोगों के प्रेम और आशीर्वाद से भरी होगी। विराम लिख दें और अपना लिखा हुआ हमारे साथ मिला लें। हम उतने ही ज़्यादा सही और आदर्शवादी बन पाएंगे।
इसी के साथ उतनी ही अधिक हमारी सफलता होगी और हमारी उपलब्धियां उतनी ही अधिक स्थायी और लोगों के प्रेम एवं आशीर्वाद से भरी होंगी। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने लिख imala लिखने का अभ्यास किया। उम्मीद करते हैं आपने बिल्कुल ठीक ठीक लिखा होगा। यदि आपसे कुछ गलतियां हो गई हों, कुछ शब्द आप ठीक से ना लिख पाए हों, तो उन शब्दों को आप अपनी कॉपी पर बार बार लिखिए। यदि आप बहुत से शब्दों को भूल गए हों, ठीक से ना लिख पाए हों, तो आप वीडियो को फिर से देखिए और उसके बाद में दो तीन बार वीडियो को देखिए और imala लिखने का अभ्यास कीजिए। यदि एक दो शब्द आप भूल गए हों तो अपनी कॉपी पर उन शब्दों को बार बार लिखिए। इतनी बार लिखिए कि अब की बार जब आप उन शब्दों को लिखें तो बिल्कुल ठीक ठीक लिख पाएँ। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत ही सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से हिंदी लिखना पढ़ना सिखाया है। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।